अपने ढेरों उपयोग और किसानों को मोटा मुनाफा देने के कारण सोयाबीन को मध्य प्रदेश में पीला सोना भी कहा जाता है। लेकिन देश के सबसे बड़े सोयाबीन उत्पादक राज्य में ही सोयाबीन की खेती सिकुड़ने लगी है। मौजूदा खरीफ सत्र के दौरान मध्य प्रदेश में इस प्रमुख तिलहन फसल के रकबे में करीब पाँच लाख हेक्टेयर की कमी दर्ज की गई है। इस कमी के पीछे प्रमुख कारण घटिया स्तर के बीजों को बताया गया है। नवीनतम सरकारी आंकड़ों के अनुसार राज्य में इस तिलहन फसल की बुआई घटकर पचास लाख अठारह हजार हेक्टेयर पर सिमट गई है। आंकड़ों के मुताबिक 2021 में खरीफ सत्र के दौरान राज्य में पचपन लाख चौदह हजार हेक्टेयर में सोयाबीन बोया गया था। गौरतलब है कि राज्य में देश का आधे से ज्यादा सोयाबीन पैदा होता है। किसान नेताओं के मुताबिक राज्य में सोयाबीन का रकबा घटने के प्रमुख कारणों में ऊँचे दामों पर कथित रूप से घटिया बीज की बिक्री और भारी बारिश के बाद खेतों में जल जमाव से सोयाबीन की फसल बिगड़ने का खतरा शामिल है। मिली जानकारी के मुताबिक इस बार भी बाजार में सोयाबीन का बीज महँगे दामों में बिका। इससे सोयाबीन को लेकर किसानों के रुझान में कमी आई और उन्होंने अन्य फसलें बोना मुनासिब समझा। दरअसल मौजूदा खरीफ सत्र के दौरान सूबे के अधिकांश इलाकों में भारी वर्षा हुई और इस कारण कई किसानों ने कोई जोखिम न लेते हुए सोयाबीन के बजाय धान की बुआई कर डाली। अगर भारी बारिश के कारण खेत में जल जमाव होता है तो सोयाबीन की फसल खराब होने का खतरा बना रहता है। प्रमुख नकदी फसल होने के चलते सूबे के किसानों ने सोयाबीन पीले सोने के नाम से मशहूर है, लेकिन इस फसल को लेकर उनका जोखिम साल दर साल बढ़ता जा रहा है। किसानों का कहना है कि राज्य में ऊँचे दामों पर घटिया बीज बिकने के चलते सोयाबीन की पैदावार घट रही है, जिससे किसानों का इस तिलहन फसल से मोहभंग हो चुका है। देश में कुपोषण दूर करने और खाद्य तेल उत्पादन में आत्मनिर्भरता हासिल करने के लिए सोयाबीन की खेती को बढ़ावा दिया जाना बेहद जरूरी है। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने फसल वर्ष 2022-23 के लिए सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य पिछले साल के उनतालीस सौ पचास रुपये से बढ़ाकर तिरतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल कर दिया है। Bureau report, market times TV.